दोस्तों welcome back to the channel Srishti Study Point. और यहाँ पर आज हम बात करेंगे assistantprofessor की vacancy निकली है और ये जो vacancy हैं वो आप ये मत सोचिए कि एक या दो हैं, नहीं, चार हज़ार प्लस vacancy हैं। यहाँ पर हम सारी vacancy की बात करेंगे कि ये vacancy कहाँ पर आई हैं और क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, कौन कौन लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और उन सभी के लिए जो assistantprofessor की फॉर्म भरना चाहते हैं। ये देखिए, नोटिफिकेशन का डेट चौदह तीन दो हज़ार चौबीस है और आप ऑनलाइन मोड पर फॉर्म जो है सबमिट कर सकते हैं अट्ठाईस मार्च दो हज़ार चौबीस से। तो आप देखिए, चौ अब बच्चे बहुत से फॉर्म भर भी रहे हैं, इसको मैं बता दूं। और लास्ट डेट फॉर्म भरने की है उनतीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस और एग्ज़ामिनेशन जो होगा वो आपका चार अगस्त दो हज़ार चौबीस को होगा। टेंटेटिव है ये प्रोग्राम और वैसे और चेंज तो जहाँ तक है मुझे लग रहा है कि नहीं होगा। इंटरव्यू डेफिनेटली होता ही है, आपको पता है इसमें, तो वो बाद में अनाउंस कर दिया जाएगा। आइए देखिए, टोटल देखिए बैकलॉग की vacancy और ये सब vacancy मिलाकर चार हज़ार vacancy यहाँ पर आपको करंट vacancy देखिए तीन हज़ार नौ सौ इक्कीस vacancy है ये, और टोटल ही बैकलॉग वगैरह सब मिलाकर पूरी चार हज़ार vacancy है। मैंने बताया था कि चार हज़ार vacancy है ये और पूरा इसमें दे रखा है। अब मैं आपको सबसे पहले बता देती हूँ कि vacancy कहाँ पर आई है। तो ये देखिए, ये जो vacancy है वो teachers recruitment board government of Tamil Nadu के थ्रू निकली है। और देखिए, assistantprofessor ऐसा नहीं कि आप अपने जिस राज्य में रह रहे हैं वहीं आपको जॉब मिल जाए, ऑल इंडिया में जहाँ भी मिल रही हो, अगर आप उस क्वालिफिकेशन को में आ रहे हैं, एज क्राइटेरिया में आ रहे हैं, तो फॉर्म को जरिए ज़रूर भरिए। इस वेबसाइट पे जाएंगे तो पूरा नोटिफिकेशन आपको वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, चालीस पेज का नोटिफिकेशन है पूरा, इसमें दे रखा है। चार हज़ार vacancy हैं, ये देखिए यहाँ पर बता रहे हैं पूरी फोर थाउजेंड vacancy हैं। और आप जो हैं उनतीस चार दो हज़ार चौबीस को शाम पाँच बजे तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। और ये देखिए पूरा एप्लीकेशन जो है इनवाइटेड किए जा रहे हैं एलिजिबल कैंडिडेट से। assistantprofessor की देखिए vacancy है, लिखा है यहाँ पर, तो ये भी मैंने आपको यहाँ पर सब बता दिया। इसके बाद ये ये देखिए, इसके बाद ये देखिए पूरी vacancy ये मैंने यहाँ पर आपको बता ही दिया इसके बारे में। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ पर ये जो बैकलॉग वाली vacancy है ना, थोड़ी सी vacancy थी बहत्तर, ये बहत्तर vacancy जो है बैकलॉग, और फिर शॉर्टफॉल वैकेंसीज हैं, और फिर दूसरी जो P W D physical physi person with disability वालों के लिए तीन vacancy को लेकर है ये। तो यहाँ पर तो ये देखिए बैकलॉग की vacancy जो है बहत्तर, उनके लिए पूरा दे रखा है कौन कौन से सब्जेक्ट में। देखिए सब्जेक्ट ये लिखे हैं, English, mathematics, statistics, physics, chemistry, botany, zoology, ये सब। और ये जो ये जो टर्म है ना कम्युनिकेशन, ये जो टर्म है, इन टर्म की देखिए फुल फॉर्म आप कहाँ देखेंगे अगर आपके पास ये नोटिफिकेशन आप इसको आप डाउनलोड करते हैं, नहीं तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ।
क्योंकि बच्चे सोचेंगे ना ये टर्म्स हम कहाँ से देखें। ये देखिए, ये पूरी टर्म्स दी हैं। जीटी माने हैं जनरल कैंडिडेट, याद रखना जीटी माने जनरल कैंडिडेट है, बीसी माने बैकवर्ड क्लासेस, बीसीएम माने बैकवर्ड क्लास मुस्लिम, एमसीवी, एमबीसी माने मोस्ट बैकवर्ड क्लास है, मोस्ट बैकवर्ड क्लास, एससी माने शेड्यूल, एससीए माने शेड्यूल कास्ट, अरुंधतियर और एसटी माने शेड्यूल ट्राइब, ये सब इसमें दिया। डब्ल्यू फॉर वुमेन होगा, V I for visually impaired, impaired यानी कि ये पर्सन विद डिसेबिलिटी से रिलेटेड आ गए। तो यहाँ पर जीटी से आप जनरल टर्न को याद रखिएगा, जनरल टर्न को, ठीक है। तो इस तरह से इसमें ये एब्रीविएशन दे रखे हैं, यही एब्रीविएशन आपको स्टार्टिंग में यहाँ पर दिखेंगे जब आप ये vacancy देखेंगे। देखिए अगर जीटी लिखा है ये तो ये है, ये फिजिकली हैंडीकैप्ड को लेकर है ये सब, तो इसलिए यहाँ पर इन vacancy को देखने के लिए नहीं, लेकिन जो करंट वैकेंसीज हैं ये देखिए है, ये देखिए जीटी जनरल टर्म्स, ये देखिए यहाँ पर बायोकेमिस्ट्री में vacancy है, इसके बाद बायोलॉजिकल साइंसेज एजुकेशन से रिलेटेड है, देखिए टोटल ये चौबीस है, ये एक vacancy है यहाँ पर। बॉटनी में देखिए ये बॉटनी लिखा है, बॉटनी में एक सौ पंद्रह vacancy है। प्लांट बायोलॉजी और प्लांट बायो टेक्नोलॉजी में अट्ठाईस vacancy हैं। इस तरह से बायोटेक्नोलॉजी में पाँच हैं, कंप्यूटर साइंस में दो सौ चवालीस vacancy हैं, देखिए दो सौ चवालीस, कंप्यूटर एप्लीकेशन में छिहत्तर vacancy, कॉमन वाली हैं जो वो है। केमिस्ट्री में दो सौ तिरसठ vacancy, अगर आप इसके अंतर्गत आ रहे हैं तो फॉर्म को ज़रूर भरिए। कॉमर्स में दो सौ छियानवे हैं, ये देखिए। तो इस तरह से ही vacancy सारी दे रखी हैं सारे सब्जेक्ट में। देखिए इंग्लिश में छः छः सौ छप्पन है, इकोनॉमिक्स में एक सौ इकसठ vacancy है, ठीक है। इसके बाद एजुकेशन में पैंतालीस vacancy है। तो ये vacancy जो है जब चार हज़ार vacancy है तो काफ़ी संख्या में यहाँ पर हिस्ट्री में देखिए एक सौ छब्बीस vacancy दे रखी है, जियोलॉजी में अट्ठाईस vacancy हैं, होम साइंसेज में छत्तीस vacancy हैं। इसके बाद यहाँ पर ये पूरा ये दे रखा है जो अच्छे अच्छे सब्जेक्ट है। मैथमेटिक्स में देखिए तीन सौ अठारह vacancy है, माइक्रोबायोलॉजी में बत्तीस हैं, है ना। इसके बाद ये देखिए पूरा न्यूट्रिशन डाइटिशियन में देखिए छब्बीस vacancy है, फिजिक्स में देखिए दो सौ छब्बीस vacancy है, पॉलिटिकल साइंस में सैंतीस vacancy हैं। इस तरह से vacancy काफ़ी इसमें दे रखी है। अस्सी vacancy स्टैटिस्टिक्स में दे रखी हैं, सोशियोलॉजी में तीन है, सोशल वर्क में सोलह हैं। तो इस तरह से आपको सब में ही vacancy यहाँ पर दिख जाएंगी। फिर ये संस्कृत में चार हैं, तमिल में है, visual communication, wild life biology में, जूलॉजी में देखिए एक सौ बत्तीस vacancy जूलॉजी में। टोटल vacancy तीन हज़ार नौ सौ इक्कीस जो जनरल vacancy है वो यहाँ पर ये दे रखी हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। और जीटी माने जनरल जो कैंडिडेट है, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो तमिलनाडु के हैं, है ना, जब तमिल में है तो तमिलनाडु के जो लोग हैं रिजर्वेशन का फ़ायदा उन्हीं को मिलेगा, ठीक है। उससे बाहर के लोग जीटी में काउंट होंगे जनरल टर्न में। तो जनरल टर्म में आप देख लीजिएगा अगर आप, और फिर डब्ल्यू फॉर वुमेन, और ये देखिए तीस परसेंट रिजर्वेशन वुमेन के लिए है, लेकिन है as per the rule of किसके अकॉर्डिंग, तमिलनाडु के अकॉर्डिंग। और इसमें तो इस चीज़ को यहाँ पर देख लीजिएगा।
तो ये पूरा दे रखा है यहाँ पर। और इसके बाद यहाँ पर ये जो है फीमेल के लिए तमिलनाडु के रूल के अकॉर्डिंग है तो तमिलनाडु की फ़ीमेल के लिए होगा। बाहर वाली जो फीमेल है वो जनरल में काउंट होंगी। तो इस तरह से इसमें ही दे रखा है पूरा। और ट्रांसजेंडर और ये रिजर्वेशन, एज क्राइटेरिया देखिए, एज क्राइटेरिया तो Assistant Professor के लिए आपको पता है सत्तावन साल आपने कंप्लीट कर ली हो तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, और तमिलनाडु के हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। तो ये चीज़ है। तो Assistant Professor के लिए तो काफ़ी एज हो जाती है, तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एजुकेशन डायरेक्ट रिक्रूटमेंट लिखा है किसके लिए, arts, commerce, humanities, education, social sciences, social language, physical education, general and mass communication. ठीक है, Assistant Professor के लिए एलिजिबिलिटी या तो आप पे ए हो या बी हो, यानी कि मास्टर डिग्री आपने 55% मार्क्स में कर रखा हो, हैं, in the concern of relevant जिस भी सब्जेक्ट से आप फॉर्म भर रहे हैं, मान लीजिए हिस्ट्री से तो हिस्ट्री से एमए कर रखा हो, है ना, और 5% रिलैक्सेशन और वो सब इसमें दे रखा है तमिलनाडु के लिए। इसके, इसके बाद ये पूरा यहाँ पर दे रखा है, देखिए पूरा, ठीक है, ये ए का ही पार्ट चल रहा है पूरा, ए का पहला पार्ट, अब ए का दूसरा, दू, अगर ऊपर वाली क्वालिफिकेशन नहीं है तो उसके, हाँ, उसके साथ आपने पीएचडी कर रखी हो यहाँ पर, ठीक है, पीएचडी का, पीएचडी वाला क्राइटेरिया, यानी कि आपने पीजी कर रखा हो और प्लस पीएचडी कर रखा हो, इस चीज़ को याद रखिएगा, इसके अकॉर्डिंग ये है पूरा, ठीक है, पीएचडी वाला क्राइटेरिया तो रहता ही है डेफिनेटली। इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं, अगर आप, ये दूसरा है, अगर आपने ऊपर वाली क्वालिफिकेशन नहीं है यानी कि पीएचडी नहीं है तो आपने नेट कर रखा हो, वो आपको सभी को पता है कि क्या होता है, या तो आप पीजी प्लस पीएचडी हो और नहीं तो क्या हो पीजी प्लस नेट हो, ये दो में से एक तो हो ही, और अगर PG plus PhD plus NET है तो और अच्छी बात है। तो ये क्राइटेरिया Assistant Professor के लिए चाहिए। तो यहाँ पर पूरा ये दे रखा है पीएचडी डी, और फिर वही पांच जो उसके प्रो, प्रोग्राम रहते हैं कि पीएचडी अगर आप किए हुए हैं तो आपका रेगुलर मोड पे होना चाहिए, अवॉर्डेड होना चाहिए, दो एक्सटर्नल एग्जामिनेशन ने एग्जामिनर ने एवेल्यूट की हो आपकी, आपका जो थी पीएचडी से रिलेटेड पेपर, दो पेपर पब्लिश हुए हों, दो पेपर आपने कहीं प्रेजेंट किए हों, तो इस सबको लेकर होता है पूरा आपको वहाँ के जिस यूनिवर्सिटी से किया उसके रजिस्ट्रार या डीन के साइन किया हुआ आपको एक एफिडेविट या सर्टिफिकेट बना के वहाँ से देना होगा कि हाँ ये, ये सब आपके पीएचडी के वर्क के टाइम में रहा था। तो ये चीज़ इसमें दे रखा है, ठीक है, नेट सेट स्लेट जो भी है वो कर रखा हो। अब आ जाते हैं ये रिमार्क पर दोस्तों। रिमार्क है कि जो डीफ कैंडिडेट जिन्हें पढ़ाना है, अगर उसके लिए आप फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, यानी कि जो सुन नहीं सकते कैंडिडेट उन्हें आपको पढ़ाना है, तो आपके पास या तो ये वाला आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए जो कि rehabilitation council of India approved डिसेबिलिटी रिलेटेड डीफ कोर्स जो कराया जाता है सीनियर डिप्लोमा, तो वो होना चाहिए, या आपने स्पेशल बीएड कर रखा हो टीचिंग इन हियरिंग इम्पेयरमेंट में, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और ये पूरा इसमें दे रखा है। और अप्लाई कैसे करना है, ये वेबसाइट दे रखी है, इस वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर दीजिए जो बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग। और इसके साथ साथ पूरा आपको अपना सर्टिफिकेट या जो भी चीज़ मांगी जा रही है वो आपको सर्टिफिकेट और वो सब कुछ अपना आपको अपलोड करना होगा इसमें, और आपका पेपर होगा वो सब इसमें दे रखा है। तो वो पेपर की बात और वो सब मैं आपको बाद में बता दूंगी। स्कीम ऑफ एग्ज़ामिनेशन पूरा दे रखा है, वो तो मैंने बता ही दिया आपको कि पेपर आपका जो है वो अगस्त में होगा, किस तरह का पेपर होगा, क्वेश्चन कैसे आएंगे, ये सब दे रखा है। चालीस पेज का ही नोटिफिकेशन है यहाँ पर, तो ये है। इसके बाद ये आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब एक चीज़ देख लेते हैं यहाँ पर, सबसे पहले ना फ़ीस देखते हैं यहाँ कहाँ फ़ीस के बारे में दे रखा है। ठीक है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग, और ये देखिए पूरा नौ ये आपका दिया, देखिए यहाँ पर पीजी फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर आपने इक्यानवे से पहले करा, इक्यानवे के बाद किया तो फिफ्टी फाइव परसेंट होने चाहिए विद नेट स्लेट, तिरानवे वो है पूरा, तो पीजी विद फिफ्टी फाइव परसेंट marks इस तरह से इसमें दे रखा है। तो ये पूरा दे रखा है सिलेबस। और इसके बाद यहाँ पर ये पूरा क्या क्या सब्जेक्ट है उसके बारे में दे रखा है पूरा। और ये देखिए पूरा vacancy को देखिए इन्होंने यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज ये पूरी vacancy यहाँ पर ओपन भी कर रखी है, कितनी vacancy वो तो मैंने आपको बताई दी। इस तरह से पूरी vacancy का दे रखा है। रिटर्न एग्ज़ाम और इंटरव्यू दोनों होगा वो तो बता ही दिया मैंने आपको। तो जो बच्चे इस फॉर्म को भरना चाहते हैं वो भर दीजिएगा। और ये वेबसाइट दे रखी है, इस वेबसाइट पे जाके पूरी आपको इंक्वायरी करने के बाद इस फॉर्म को भरिएगा बढ़िया से और अपने लिए एक जॉब सिक्योर कीजिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।